नमस्कार दोस्तो दोस्तो आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पूंडी टेक में दोस्तो आजकी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप laser jet printer की कार्टेज में जो की ड्रम होता है उसे कैसे चेंज करते हैं दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने अमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में दोस्तो जो घंटी काई करने उसे भी दवाना ना बोले दोस्तो उसे आप कैसे चेंज करते हैं दोस्तो आज मेरे पास एक कार्टेज है दोस्तो जो की कैनन के लेजर जैट प्रिंटर की है इसका डुड्रम है वो खराब हो चुका है दोस्तो आज मैं आपको इसी कार्टेज में दूसर ड्रम लगा कर दिखाने वाला हूँ दोस्तो ज ड्रम खराब हो जाता है कार्टेज में तो दोस्तों जो उसकी प्रिंट क्वालिटी वो खराब हो जाती है उसके उपर बहुत साई लाइने वगर आने लगती है दोस्तों इसका कारण है ड्रम के खराब हो जाना देखें दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों जो प इस कार्टेज को सबसे पहले कोलना होगा, देखे दोस्तों इदर की साइड इसमें आप देख सकते हैं, जिदर इसका ड्रम का ये फरंट है, उदर की साइड दोस्तों यहाँ पर एक इसमें कैप लगी होती है, सबसे पहले दोस्तों हमें से यहां से को खोलना होगा दोस्तों पेंच खोलने के बाद हमें यहां से जो कैप है यो ड्रम के ओपर लगी हुई कैप होती है इसे निकालना होगा दोस्तों यह कैप निकालने के बाद दोस्तो इस कार्टेज में दोनों तरफ यहाँ पर इसमें लोक होते हैं इधर की साइड भी और इधर की साइड भी दोस्तो आपको इसे ऐसे पकड़ना है और बहुत ही आराम से इसे ऐसे अलग कर लेना है देखे दोस्तो इसे बोलते हैं ड्रम देखे आप देख सकते हैं यह ड्रम खराब हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें कितनी साही लाइने आ रही है अब दोस्तो इसे निकालने के लिए आपको इसे ऐसे उपर उठाना होगा और इसे आराम से ऐसे निकालना होगा दोस्तों यह जो कार्टेज है मेरे पास है 36A की 36A की दोस्तों आपको बाजार से एक नए ड्रम लाना होगा जो कि 36A कार्टेज के लिए होगा दोस्तों यह हमारे पास नए ड्रम है अब दोस्तों हम इस ड्रम को इस कार्टेज में लगाने वाले हैं दोस्तों ड्रम को लगाने से पहले इसमें यहाँ पर दोस्तों एक ड्रम के बराबर में दोस्तों एक इसमें रोड लगी हुई होती है इस रोड को हमें साफ कर लेना है दोस्तों किसी भी खराब कपड़े से आप इसे साफ कर सकते हैं दोस्तों इस रोड को मैं खराब कपड़े की मदद से साफ कर लेता हूँ दोस्तों यहाँ पर इसमें एक ब्लेड लगा हुआ होता है कार्टेज में आप देख सकते हैं यहां पर इसमें एक ब्लेड लगा हुआ है दोस्तों इसके अंदर जो वेस्ट इंक होती है वो इकटा हो जाती है उसे भी दोस्तों आपको यहां से निकालना होगा इसके लिए दोस्तों आपको यहां से इसे खोलना होगा जो इसके उपर ब इस ब्लेड को बाहर निकालना है यह देखें दोस्तों इस कार्टेज में बहुत सारी वेस्टेज इंक है जो वह इकटा हो चुकी है उसे हम यहां से निकाल लेते हैं देखे दोस्तों आप देख सकते हैं इस कार्टेज में बहुत सारी वेस्ट इंक इकटा हो चुकी थी उसे हमने निकाल लिया है अब दोस्तों हमें इस ब्लेड को वापस बंद कर देना है अब दोस्तों जो हमने इसमें से ब्लेड निकाला है इसे भी हम साफ कर लेते हैं दोस्तों इस ब्लेड को साफ करने के बाद हमें वापस ऐसे लगा देना है जैसे इसमें लगा हुआ था दोस्तों ब्लेड वापस लगाने के बाद जो हमने से दोस्तों इसमें से रोड निकाली थी उस रोड को वापस लगा देते हैं उसके बाद दोस्तों जो हमने नया ड्रम लिया है उस ड्रम को यहां पर लगा देते हैं और दोस्तो ड्रम लगाने के बाद वापस हमें कार्टेज को बंद कर देना है देखें दोस्तो आप देख सकते हैं इसमें दोनों साइड में लोक है एक इदर की साइड है एक इदर की साइड है और यह दोस्तो यहाँ पर इसमें अंदर बंद हो जाते हैं इसलिए दोस्तो हमे इन्हें बहुती ध्यान से बंद कर देना है अब दोस्तों यहां से जो हमने कैप निकाली थी उसे वापस बंद कर देते हैं देखे दोस्तों इसमें जो पुराना ड्रम था वो मैंने निकाल दिया है और इस कार्टेज में दोस्तों नया ड्रम लगा दिया है दोस्तो आज की इस वीडियो मैंने आपको बताया है कि आप इंक जैट प्रिंटर की जो काटे जोती है उसमें ड्रम कैसे चेंज करते हैं दोस्तो अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले नमस्कार दोस्तो